सबसे पहले मैं विंडोस 7 इंस्टॉल करूंगा मशीन पर विंडोस 7 और लाइनेक्स जब रिचल 6 और विंडोस 7 की बात आती है तो रिचल 6 को हम बात में इंस्टॉल करते हैं और सबसे पहले उस पर विंडोस 7 डालते हैं विंडोस 7 का जो बूट लोडर है बूट MGR और जो लाइनेक्स का बूट लोडर ग्रब है Linux का जो bootloader grub है वो higher version है MGR से, boot MGR से इस वज़े से हमें operating system, RHL6 बाद में डालना होता है अगर हम इसको पहले डाल देंगे तो problem क्या आने वाली है कि यहाँ पर booting की problem आएगी उस case में सिर्फ Linux ही चलेगा और Windows नहीं चलेगा Windows corrupt हो जाएगा sorry अगर हम बाद में Windows 7 डालते हैं तो Linux हमारा corrupt हो जाएगा और Windows 7 चलेगा क्योंकि boot MGR जो bootloader है वो उसके अंदर latest configuration नहीं है वो recognize नहीं कर पाता है विंडो RHL6 के bootloader को उसकी boot configuration उसके save नहीं हो पाती इस वज़े से वो उसको MBR से pick नहीं कर पाता है तो अभी क्या है कि यहाँ पर मैं सबसे पहले Windows 7 डाल रहा हूँ then इसी machine पर मैं Windows RHL6 डालूँगा तो यह जब तक installation हो रहा है तो एक बार देख लेते हैं कि Windows 7 का installation कैसे होता है यह भी इसके साथ देख लेते हैं यहाँ देख रहा है setup is starting मैंने Windows 7 का CD डाल रख है machine में उससे installation चल रहा है okay यहाँ आप Windows पर देख रहा है कि यह x86 architecture और x64 architecture है तो मैं यहाँ पर Windows का x86 architecture install करूँगा select करके next करते है यहाँ license agreement है Microsoft का यह license agreement को accept करते है आगे बढ़ते है then first option आप देख रहा है upgrade option है upgrade option में हम Windows 7 से अगर हमें Windows 8 करना हो या Windows विस्ता से Windows 7 करना हो तो यह upgrade option यूज़ करते है हमें fresh installation करना है इसलिए हम custom option यूज़ करेंगे यहाँ आपके पास देख सकते हैं कितना drive है तो यहाँ से मैं एक partition create करता हूँ primary partition इसमें मैं 30 GB का partition create करता हूँ apply करते हैं यह 30 GB का partition है इस partition को select करके मैं next कर देता हूँ तो यह जो Windows 7 है यह 30 GB के partition पे install हो जाएगा यह थोड़ा सा time लेगा तब तक के लिए वीडियो को pause करते हैं जैसे ही complete होगा आगे प्रेस करेंगे नदरा होड़ाई तक करेंगे जैसे मजभनाभ्य मेरे कुदार जैसे हैं आगे जैसे ह lead तूल वाःवट्व करता हैं फाइनल होने माला है इंस्टॉलेशन लास्ट से इस पे है जैसे ये आप विंडोस इंस्टॉलेशन कम्प्लीट होगा एक बार विंडोस से लॉग इन लेंगे दिन अगेन आरिचल सेक्स की डीविडी डाल के इसको दुबार से आरिचल सेक्स इंस्टॉल करेंगे झाल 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 6 का डीविडी इंसर्ट किया है तो अब देख सकते हैं इंसर्ट करते ही बूट कर गई है सेडी फर्स्ट ऑप्शन है यहाँ पर इंस्टॉल और अप्ग्रेड एन एक्जिस्टिंग सिस्टम सेकंड ऑप्शन है इंस्टॉल सिस्टम विद बेसिक वीडियो ड्राइवर थर्ड ऑप्शन है रेसिक्व इंस्टॉल सिस्टम और फूर्थ ऑप्शन है बूट फ्रम लोकल ड्राइव तो फर्स्ट ऑप्शन जैसे हमें फ्रेस इंस्टॉलेशन या अप्ग्रेडेशन करना होता है तो उस केस में फर्स्ट ऑप्शन यूज करते हैं अगर हमें फर्स् इस सेकेंड ओप्शन में क्या होगा कि आपका जो अरिचल 6 का इंस्टॉलेशन होगा वो कमांड प्राम्ट के थू होगा या फिर जो रेजिलीशन होगा वो बहुत लोवर होगा थर्ड ओप्शन है जब हमें ऑपरेटिंग सिस्टम को रिपेर करना होता है थर्ड ओप्शन तब यूज़ करते हैं अगर हमें ऑपरेटिंग सिस्टम रिपेर करना है अरिचल 6 पहले से इंस्टॉल्ड है और उसे हमें रिपेर करना है तो रिस्क्यू इंस्टॉल सिस्टम सेलेक्ट करते हैं और अगर हमें इंस्टॉलेशन नहीं करना है हमें जो operating system पहले से hard disk में पढ़ा हुआ है, system में पढ़ा है उससे हमें boot करना ना है तो हम fourth option use करते हैं, then last में है memory test, अगर आपको RAM test करना memory test करना है, तब इसको use करेंगे तो हम first option use करेंगे install और upgrade first option पे select करने के बाद enterprise करेंगे then installation start हो जाएगा यहाँ पर आप देख सकते हैं disk found यानि जो मैंने आरेचल 6 का DVD इसके अंदर insert कर रखा है तो वो message देरा की disk है इसके अंदर, और इस media को इस disk को अगर आप check करना चाहते है test करना चाहते हैं कि media सही है या इसमें कोई error है, तो आप okay कर देंगे otherwise आप skip करके आगे next कर सकते हैं, okay करेंगे तो media पूरा check होगा, जिसमें time भी लगेगा, और skip करेंगे तो media check नहीं होगा तो यहाँ पर मुझे पता है कि मैंने आरेचल 6 का DVD इंसर्ट किया है वो properly सही है कोई error नहीं है, तो मैं अभी इसको skip कर देता हूँ एंटर करते हैं यहाँ पर installer फाइल अनकॉंडर रन करने के बाद यह आप देख सकते हैं, इसका graphical view है then आप यहाँ पर देखेंगे next option आ रहा है then यहाँ पर आप देख सकते हैं, यह next option आ रहा है आपके सामने next करेंगे यहाँ पर language चूज करने के लिए दे रहा है तो language चूज करेंगे, next करेंगे फिर keyboard का language सेलेट करेंगे US default language ही रहने देंगे यहाँ पर type of devices हैं, जहाँ पर आपको installation करना है तो यहाँ पर basic device है इसको हमें सेलेट करना है, default रहने देंगे अगर आप installation network पर करना चाहते हो, तब उस case में specialized storage सेलेट करेंगे next करेंगे हला कि मैंने आपको फर्स्ट वीडियो में आरिचल 6 का जो installation मैंने बताया है तो उसमें मैं अल्रेडी बता चुका हूँ कि कैसे Linux का installation होता है एक बार आप यहाँ देख सकते हैं, दुबारा से यहाँ आप zone select कर सकते हो asia call का था, next root का password insert करेंगे type करेंगे, then next click करेंगे फिर आप यहाँ देख सकते हैं use all space, partition कहाँ पर कौन कौन से partition आप बना सकते हैं या already जो partition बने हैं उसकी यानि hard disk information यहाँ पर सो कर रहा है first option है use all space इस case को हमें यहाँ पर dual booting करनी है तो all space use नहीं करना है और then यहाँ पर आप देख सकते हैं replace existing linux system then third option आप देख सकते हैं shrink current system fourth है use free space इसमें क्या होगा अगर इसको select करेंगे तो free space यहाँ पर create custom layout तो मैं create custom layout select करता हूँ जिसमें मैं खुद से partition बना सकता हूँ next करेंगे तो यह जो हमारे पास 60 GB का hard disk था उसमें से दो partition already बन चुके थे windows 7 installation में यह 31,436 MB का space बाकी है तो इस space पे हमें linux install करना है तो यहाँ पर हम partition create करेंगे create root root का size मैंने दे दिया already मैं आपको बता चुका हूँ फर्स्ट वीडियो में अगर आपको अरिचल 6 का इंस्टॉलेशन सीखना है तो फर्स्ट वीडियो आप विजिट कर सकते हैं देन बूट ओके अगला एक और partition create करेंगे swap यहां से swap swap partition मैंने 3000 MB RAM का double partition create हो गया है next create करेंगे partition create करेंगे next करेंगे यहां पर desktop version select करेंगे next यहां पर अब देख सकते हैं starting installation process process start हो रही है linux installation की अभी इसमें थोड़ा सा time लगेगा वहां Además यहां आपो क्धा यहां से अरे, a यहां वहां है ओप यहां है को यहां कल रही है वहां है तो यहटी जीट筋़ेगा जब तक के इंस्टॉलेशन थोड़ा सा टाइम लेगा तब तक के लिए मैं वीडियो को पॉस करता हूँ जैसे ये कंप्लीट होने वाला होगा देन आगे वीडियो उसको कंटीनू करेंगे फाइनल होने वाला इंस्टॉलेशन सारे पैकेज इंस्टॉल हो चुके हैं कि तना सारे प्राइम उसके खरे अनला काती हैं वुके खरेयawy ले farina होने वीडियो क Tips अनलो होने लेगali तक कि दिएन यह ओोंगा सекशिक जैसे सिस्टम रिबूट करेंगे जैसे सिस्टम रिबूट करेंगे DVD बाहर आगी DVD को निकाल लेंगे इंस्टालेशन कम्प्लीट यह देखे Red Hat Enterprise Linux Enterprise करेंगे स्टार्ट हो रहा है कुछ फाइनल सेटिंग्स जैसे यूजर नेम वगएर आपको देना पड़ेगा है यहाँ पर फॉरवड पर क्लिक करेंगे लाइसेंस एग्रिमेंट करेंगे यस नेक्स्ट अरेच्ट अरेच्ट ये रिड हैट से अपडेट करने के लिए अगर आप कनेक्ट करना चाहते हो त अपडेट तो लेना नहीं है अभी नेक्स्ट करते हैं यहाँ पर आप यूजर नेम दे सकते हो जिस यूजर से लॉग इन करना है देन पासवर्ड फॉरवड करते हैं यस टाइम और देट आप सेट कर सकते हो यहाँ पर ओके देन फिनिश यह आपका इंस्टॉलेशन, लाइनेक्स इंस्टॉलेशन हो गया है तो टॉपिक था कि डूवल बुटिंग, एक बार लाइनेक्स को मैं सर्वर को रिस्टार्ट करता हूँ रिस्टार्ट करने के बाद देखते हैं कि विंडोज ए सेवन भी चल रहा है या नहीं चल रहा है रिस्टार्ट करने के लिए सिस्टम को मैं रिबूट करता हूँ डूवल बुटिंग चेक करने के लिए जब भी सिस्टम रिस्टार्ट करता है तो आप एरो बटन, अपन डाउन एरो बटन को लगातार प्रेस करेंगे तो यहाँ पर एक option आ रहा है other, यह other operating system जो आपके windows है या कोई और operating system है यहाँ से आप जा सकते है, other पर click करेंगे, interface करेंगे तो यहाँ से आप देख सकते हैं यह आपका windows 7 है, तो अगर आपको rhl से login करना है तो first option use करेंगे और अगर आपको windows 7 से login करना है, तो आप second option यानि other option select करेंगे other option पर जाके आप enterprise करेंगे तो आपका windows 7 login हो जाएगा तो इस वीडियो में आपने देखा कि कैसे आप linux के साथ windows की dual booting कर सकते हैं तंक्यू फार